हेलो स्टूडेंट्स, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास वैसे मैसेज आते थे कि veterinary counselling कब से स्टार्ट होगी। तो वेटनरी की काउंसलिंग जो है वो all india 15% quota के लिए यहाँ पे स्टार्ट कर दी गई है, जिसकी website है V C I counselling dot N I C dot in. इसके बारे में मैं आपको रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो एक एक स्टेप जो है वो आपको इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा, तो वीडियो को प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। सबसे पहले इसमें देखिए, जो आपकी एमसीसी की काउंसलिंग रही होगी उससे थोड़ी सी डिफरेंट, या फिर आयुष की जो काउंसलिंग होती है, इन दोनों काउंसलिंग से थोड़ी सी डिफरेंट जो होती है वो आपकी वेटनरी की काउंसलिंग होती है। इसमें आपको रजिस्ट्रेशन के लिए भी, फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए कितने टाइम आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर सकते हैं, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको veterinary counselling की इस website पर जाना है, जिस website पर अगर आप जाएंगे तो आपको सबसे पहला स्टेप आपका न्यू रजिस्ट्रेशन का ना होकर आपको यहाँ पे चालान प्रिंट यहाँ पे करना होगा। ऊपर लिख के भी आ रहा है candidate are suggest to print challan first by using the challan step first option. उसके बाद फिर आपको न्यू यूजर का रजिस्ट्रेशन आपको दिखना पड़ेगा। इसके बाद ही फिर आपको जो होगा न्यू रजिस्ट्रेशन स्टेप 1 और स्टेप 2 आप कर लेंगे तो स्टेप 3 जो है लॉगिन और चॉइस फिलिंग के लिए आपके पास अवेलेबल यहाँ पे रहेगा। तो सबसे पहले अगर आप चालान और प्रिंट पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे अपनी नॉर्मल सी डिटेल्स फिल करके यहाँ पे चालान जो है वो अपना यहाँ पे प्रिंट कर लेना है। अगर इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूँ तो फिर आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जब आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपनी सारी डिटेल्स जो है वो अच्छे से सही बिल्कुल फिल करनी है, जो आप लोगों ने पहले भी NEET एंट्रेंस एग्जामिनेशन या फिर एमसीसी की काउंसलिंग के टाइम पे आप लोगों ने यहाँ पे फिल की होंगी। मैं अगर आपसे काउंसलिंग के शेड्यूल की बात करूँ, काउंसलिंग के लिए जो आपकी रजिस्ट्रेशन है वो सेकंड ऑफ द जनवरी से लेकर टेंथ ऑफ द जनवरी तक आपके यहाँ पे स्टार्ट होंगे। अगर रजिस्ट्रेशन फीस की बात करें तो मैं आपको आगे इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में रजिस्ट्रेशन फीस के बारे में भी डिटेल्स में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो रजिस्ट्रेशन फीस भी आप सेम यहाँ पे टाइम पीरियड तक यहाँ पे फिलअप यहाँ पे कर सकते हैं और पेमेंट के ऑप्शन आपको वहाँ पे दिख जाएंगे। अगर सीट अलॉटमेंट की बात करें तो जो आपका प्रोसेस है सीट अलॉटमेंट का आपको 11 से 13 जनवरी तक चलेगा। उसके बाद अगर बात करें तो आपकी 14 जनवरी को आपको यहाँ पे सीट अलॉटमेंट जो है वो आपको मिल जाएगा और आपको रिपोर्टिंग जो करनी है वो आपकी 15 जनवरी से लेकर ट्वेंटी ऑफ द जनवरी तक आपको रिपोर्टिंग यहाँ पे करनी है अपने अलॉटेड कॉलेज में। स्टूडेंट्स, अगर मैं यहाँ पे आपको बात करूँ कि राउंड 2 के लिए, अब यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिएगा कि जो राउंड 2 है आपका, उस राउंड 2 में आपको कहीं भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिखेगा। आपकी vacant seat matrix twenty fifth of the January को पब्लिश की जाएगी, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ द जनवरी से लेकर ट्वेंटी एट्थ ऑफ द जनवरी तक आपकी सीट अलॉटमेंट चलेगी। उसके बाद अगर आपसे बात करें तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ द जनवरी को आपको अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा और फर्स्ट फरवरी से लेकर फिफ्थ ऑफ द फरवरी तक आपको यहाँ पे रिपोर्टिंग करनी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे जो स्टूडेंट सोचते हैं कि राउंड 1 में उनको पार्टिसिपेट नहीं करना, वो राउंड 2 में फ्रेश रजिस्ट्रेशन करके पार्टिसिपेट यहाँ पे कर लेंगे। तो आप यहाँ पे राउंड 2 में आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन नहीं है, आप सीधा मॉपो राउंड काउंसलिंग के लिए जब आपका अलॉटमेंट यहाँ पे मॉपो राउंड के लिए वैकेंट सीट मैट्रिक्स पब्लिश की जाएगी तो उसमें आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन यहाँ पे देखने को मिलेंगे उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने राउंड 1 में और राउंड 2 में पार्टिसिपेट नहीं किया। ये यहाँ पे इन लोगों के यहाँ पे दिखा। तो आप लोग एक बार इस चीज़ को ज़रूर ध्यान से देख लीजिएगा जो स्टूडेंट्स यहाँ पे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। आपकी फाइनली जो काउंसलिंग है रिपोर्टिंग के मिला के सब कुछ आपकी counselling twenty second of the February पे यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी।
स्टूडेंट्स, अगर सीट मैट्रिक्स की मैं आपको बात करूं तो टोटल जो आपकी seat matrix grand total seat matrix की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो वो आपकी 607 जो है वो सीट्स हैं, जिसमें आपकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीट डिवाइडेड है। आपको ओबीसी कैटेगरी की यहाँ पे all india quota में 4 सीट्स मिलेंगी, all india quota में सीट्स नहीं होती हैं। आपको अनरिजर्व कैटेगरी में आप 441 आपको सीट्स यहाँ पे दिख जाएंगी। अनरिजर्व कैटेगरी पीएच में अगर बात करें फिजिकल हैंडीकैप में भी आपको सीट्स दिख जाएंगे। तो कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीट्स दी गई हैं। हर स्टेट की आपकी किस स्टेट में किस कॉलेज में कितनी सीट है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो सीट मैट्रिक्स टोटल सीट्स जो है वो आपकी यहाँ पे काउंसलिंग के लिए 607 सीट्स यहाँ पे हैं। अब स्टूडेंट्स बात कर लेंगे कि जो आपको डॉक्यूमेंट कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगी आपके एडमिशन के टाइम पे, जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी तो आपको अलॉटमेंट लेटर की रिक्वायरमेंट होगी, एडमिट कार्ड जो आपका NEET के द्वारा इशू किया गया होगा, साथ ही साथ आपका रैंक कार्ड, आपका आधार कार्ड, आपकी जो एक आइडेंटिटी प्रूफ के बारे में बात करें, बर्थ सर्टिफिकेट, अगर आपको बर्थ सर्टिफिकेट नहीं हो तो आपको सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट जिसमें सेम डेट आपकी यहाँ पे मेंशन की गई हो। आपकी बात करें सेकेंडरी स्कूल के एग्जामिनेशन या उसके इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट, आपकी टेंथ प्लस टू की मार्कशीट सर्टिफिकेट, आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट, आपकी 6 पासपोर्ट साइज फोटोज। मैंने जब काउंसलिंग का प्रोसीजर स्टार्ट भी नहीं हुआ था तब भी मैंने आपसे कहा था कि जो आपने सेम फोटोज़ NEET के एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड किए हैं वो सेम फोटोज़ आपको यहाँ पे अपने पास जरूर रखनी है, वो आपको काउंसलिंग में यहाँ पे रिक्वायरमेंट यहाँ पे होगी। तो ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी, आप लोग इस डॉक्यूमेंट्स को देख सकते हैं। नीचे आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट के बारे में भी बताया गया है और कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको नीचे इसमें दिख जाएंगे, वो परफॉर्मा पे आपको यहाँ पे ले जाने होंगे। तो ये कुछ है। उसके साथ साथ अगर आपसे बात करें कि कुछ यहाँ पे और दिए गए हैं कि फीस स्ट्रक्चर इन सब के बारे में यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, आप पूरा इन्फॉर्मेशन बुलेटिन एक बार आप यहाँ से खुद देख सकते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए मॉप राउंड काउंसलिंग और फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए फीस की बात करूं तो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करने होंगे। वहीं पे ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए बात करें तो 900 यहाँ पे आपको पे करने पड़ेंगे और एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और फिजिकली हैंडीकैप जो आपके ट्रांसजेंडर कैंडिडेट्स हैं इनके लिए आपको five hundred rupees registration fees pay करनी पड़ेगी। ये रजिस्ट्रेशन फीस आपकी नॉन रिफंडेबल होगी, आप इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रख के देख लीजिएगा। तो अभी काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, जो स्टूडेंट्स इसमें रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं आप लोग जरूर रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। Thank you.